अस्सलाम वालेकुम students, this is Ibrahim. Code of corporate governance और पब्लिक सेक्टर रूल, सही है, दोनों का एक कंपैरिजन हमने करना था और उस कंपैरिजन को हमने स्टार्ट किया था। देखिए इसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ थी ना वो ये थी, लॉ बना कैसे उसको समझें बच्चों आप। आ, सबसे पहले एक बोर्ड बनेगा ना, मतलब कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस, तो गवर्नेंस है आ, तो फिर एक बोर्ड होगा। अच्छा बोर्ड होगा तो यार बोर्ड के आ, कितने मेंबर्स होंगे, ये एक सवाल था। कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस से थोड़ा बहुत एड्रेस किया। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो उसने एड्रेस करी आपको वो ये करी, उसने कहा कि यार देखिए कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस में independent director, non executive director, executive director ये कितने होंगे, सही है, और इसका सारा प्रोसीजर क्या होगा, इन चीज़ों को बताया। फिर उसने कहा कि चले जी अच्छा इंडिपेंडेंट डायरेक्टर भी हो गए, एग्जीक्यूटिव भी हो गए, नॉन एग्जीक्यूटिव भी हो गए, भाई चेयरमैन कौन बनेगा, चेयरमैन साहब कौन होंगे, तो उसने फिर चेयरमैन साहब के ऊपर भी सेक्शन बता दिया। उसने कहा भाई चेयरमैन बनाना है तो फिर चेयरमैन की जिम्मेदारी क्या होगी, चेयरमैन की कुछ जिम्मेदारी बता दी उसने। और उसके बाद फिर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ उसने ये बताई भाई अब ये बोर्ड मुश्तमिल हो चुका है ना, इस बोर्ड की जिम्मेदारियां क्या होंगी, तो बोर्ड की जिम्मेदारियां पढ़ाई गई हमें। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमारी आज की क्लास का एजेंडा है, हमने कुछ मजीद इसको आगे पढ़ना है। लास्ट क्लास में सारा जो येलो से हाईलाइटेड है हमने अल्हम्दुलिल्लाह कवर कर लिया, along with the linking with the Companies Act. आज की क्लास हमने देखना है अगला agenda which is the agenda and discussion in meeting. भाई चलें एक चीज़ समझ आती है ना, बोर्ड बन गया, इंडिपेंडेंट भी आ गए, एग्जीक्यूटिव भी आ गए, नॉन एग्जीक्यूटिव भी आ गए, सारे बंदे आ चुके हैं, जिम्मेदारियां भी बता दी गई हैं। चलें भाई अब मीटिंग होगी ना, तो मीटिंग के लिए क्या होगा, एजेंडा होगा। तो भाई एजेंडा की जिम्मेदारी किसकी है? The chairman shall set the agenda of the meeting of the board and ensure that reasonable time is available for discussion of the same. तो it is the responsibility of the chairman. इसको मैं लिंक करूंगा ऊपर से कि चेयरमैन की जिम्मेदारी जब हमने पढ़ी थी तो चेयरमैन की जिम्मेदारी कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस ने डायरेक्टली नहीं बताई थी, लेकिन नीचे इनडायरेक्टली बहुत से सेक्शन में इसने इस तरीके से बता दी है चेयरमैन की जिम्मेदारी, सही है। अच्छा पब्लिक सेक्टर रूल भी एग्जैक्टली आपको सेम चीज़ कहता है, तो कमेंट्स वगैरह हम देखेंगे कोई कमेंट नहीं है because दोनों जगह पे रिक्वायरमेंट हमारी सेम। अच्छा उसके बाद agenda and discussion meeting, agenda क्या होगा, जिम्मेदारी किसकी है, अगला टाइमिंग क्या होगी। All written notices and the relevant material including the agenda of the meeting shall be circulated at least 7 days prior to the meeting except in the case of emergency meeting, जो कि अर्लियर नोटिस हो सकता है। पब्लिक सेक्टर रूल्स की अगर बात करें तो वो भी आपको ये कहता है कि जी जो नोटिस वगैरह आपने देना है वो not less than 7 days. तो दोनों जगह पे रिक्वायरमेंट सेम हमारी कि मीटिंग से पहले जो एजेंडा होगा वो सर्कुलेशन, वो वर्किंग पेपर्स, वो सारे के सारे मीटिंग से एटलीस्ट 7 दिन पहले आप भेज दें। अच्छा तो भाई अब मीटिंग होगी, जब मीटिंग होगी तो मीटिंग के मिनट्स भी बनाने पड़ेंगे भाई, सही है, मीटिंग के मिनट्स भी बनाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे अगर आप देखें अगेन एक चीज देखें, the chairman shall ensure the minutes of meeting of the board are kept in accordance with the requirement of the section 1। Again एक और मतलब मीटिंग से पहले एजेंडा की जिम्मेदारी भी चेयरमैन की, मीटिंग को प्रोसीड करना, इनिशिएट करना वो भी चेयरमैन की जिम्मेदारी, मीटिंग के बाद जो हमारे पास मिनट्स वाला काम होगा वो भी चेयरमैन की जिम्मेदारी। और कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस कहता है in accordance with the section 178 and 179, जो कि हम ऑलरेडी अपनी रेगुलर क्लासेस में पढ़ चुके हैं इसको, सेक्शन 178 जो कि आपको बताता है records of resolution and the meetings of the board. Public sector rules को अगर आप देखें तो वो आपको कहता है not later than 14 days thereof unless a shorter period is provided in the article of this. तो जो मिनट्स होंगे वो मीटिंग के 14 दिन के अंदर सर्कुलेट हो जाने चाहिए, मीटिंग के 14 दिन के अंदर सर्कुलेट हो जाने चाहिए। और अगर आप यहाँ पे भी कानून को देखें तो यहाँ पे भी कानून जो सेक्शन 178 है वो आपको 14 डेज का ही कह रहा होता है प्यारे बच्चों, सही है। जो हमारे पास कानून है यहाँ पे वो भी आपको 14 डेज का ही कह रहा होता है, within 14 days of the date of the meeting, सही है। तो मोर और लेस दोनों जगह पे रिक्वायरमेंट हमारे पास सेम ही है। अच्छा, लेकिन यार ये जो मिनट्स वाली मीटिंग की बात है, ये सारी जिम्मेदारी है किसकी? तो यार एक काम करते हैं, एक बोर्ड के एक सेक्रेटरी बना देते हैं जिसका नाम है सेक्रेटरी टू द बोर्ड, सही है। The company secretary shall be the secretary to the board. यहाँ पे secretary to the board code of corporate governance के हिसाब से कौन होगा? कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस के हिसाब से कौन? Secretary to the board is the company secretary. जो कंपनी का कंपनी सेक्रेटरी होगा वो सेक्रेटरी टू द बोर्ड होगा। पब्लिक सेक्टर कहता है the company secretary shall be responsible for ensuring that the board procedure followed. लेकिन यहाँ पे public sector it is not mention here that the company secretary shall be the secretary to the board. तो जो कंपनी का सेक्रेटरी होगा आ, उसके ऊपर ये आयद नहीं करा गया कि जी वो जरूरी होगा वो वो ही बोर्ड का सेक्रेटरी हो। कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस में ये मैंडेटरी कर दिया आपके पास कि जो कंपनी का कंपनी सेक्रेटरी होगा उसको रखा है इसलिए ताकि वो बोर्ड का भी सेक्रेटरी होगा। Dissenting note, minutes of the meeting. कोई प्रोजेक्ट इनिशिएट करना है मेरे प्यारे बच्चों, किसी को लोन देना है, किसी को लोन नहीं देना है, इस वाली फील्ड में जाना है कि नहीं जाना है, एसेट बेचना है कि नहीं बेचना, फलां चीज़ को एक्वायर करनी है नहीं करनी। सात डायरेक्टर हैं, चार कहते हैं कि हाँ जी पास करें, तीन कहते हैं हम पास नहीं करते, तो इसका मतलब उनका कोई ना कोई डिसेंटिंग वोट होगा, कोई ना कोई चीज़ होगी। क्या वो अप्रोप्रिएटली रिफ्लेक्ट हो रही है? Where a director of a company is of the view that his dissenting vote has not been satisfactorily recorded in the minutes of the meeting, the matter, the matters may be referred to the company secretary for appending such notes to the minutes where the company. अच्छा, लेकिन पब्लिक सेक्टर कंपनी केस में, पब्लिक सेक्टर कंपनी केस में he may refer the matter to the company secretary or the chairman of the board, दोनों को कर सकता है। The director may require the note to be appended to the minutes, failing to which may file an objection with the commission. और अगर फिर भी नहीं होता तो फिर वो कमीशन के पास जा सकता है। यहाँ पे पब्लिक सेक्टर कंपनी में ये बात कही गई है, कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस में ऐसी कोई बात नहीं की गई। अच्छा, मीटिंग थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, जब मीटिंग होगी तो भाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू होगी, सही है। अभी सुनिएगा, पब्लिक सेक्टर कोड में स्पेसिफिकली प्रोवाइडेड नहीं है प्यारे बच्चों, कोड में स्पेसिफिकली प्रोवाइडेड नहीं है कि मीटिंग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से हो सकती है। लेकिन देखें कोड तो यार एक ग्रैंड डॉटर है यार, ग्रैंड सन है, सही है, उसके ऊपर कोई फादर होगा, सही है, कोई कोई माई बाप होगा, which is the companies act. और कंपनीज एक्ट आपसे कहता है, कंपनीज एक्ट का जो सेक्शन 176 है उसमें लिखा हुआ है the participant of the director by video conferencing और बाय अदर ऑडियो विजुअल्स। तो देखें यार, मैं आपको code of corporate governance public sector दोनों का कंपैरिजन भी करा रहा हूँ। अगर कोई चीज़ कंपैरिजन में नहीं मिल रही, चेंज आ रहा है, उसका क्या ट्रीटमेंट होगा वो भी बता रहा हूँ, और किस तरीके से इन दोनों को हमने कंपनीज एक्ट से लिंक करना है प्यारे बच्चों वो भी आपको बता रहा हूँ, सही है। अब board meeting held and attended through video conferencing, सही है, ये भी इसने कहा कि जी वैलिड मीटिंग होती है। अच्छा, अगली चीज़ हमारे पास है Attendance at the meeting, sir तो बहुत ही कोई बेवकूफ़ाना बात कर रहे हैं आपके सर, बोर्ड की मीटिंग में बोर्ड ही अटेंड करेगा? नहीं, बोर्ड की मीटिंग में बोर्ड के अलावा भी कोई मेंबर्स अटेंड कर सकते हैं, और वो मेंबर्स कौन से हैं प्यारे बच्चों? अच्छा, the chief financial officer and the company secretary or in their absence the nominee appointed by the board shall attend all the meeting of the board, shall attend all the meeting of the board. It is mandatory for the CFO and the company secretary कि उन्होंने लाजमी मीटिंग अटेंड करनी है, provided that the chief financial officer and the company secretary shall not attend such part of the board meeting where the agenda item relates to the consideration of their performance or services or और matters relating to their performance. अगर वो डिस्कस हो रहा है तो कॉन्फ्लिक्ट आ जाएगा, तो उसमें वो इन्वॉल्व नहीं होंगे। इसके अलावा सारी बोर्ड मीटिंग का वो पार्ट बनेंगे CFO and company secretary. Public sector क्या कहता है, आज देखते हैं। The chief financial officer and the company secretary of a public sector company shall attend all the meetings of the board, provided that unless elected as a director, the chief financial officer and the company secretary shall not be deemed to entitled to cast a vote at a meeting of the board for the purpose of these rules. बच्चों बड़ा सिंपल सी बात है, सीएफओ मीटिंग अटेंड जरूर करेगा, लेकिन अगर सीएफओ आपका डायरेक्टर नहीं है, अगर आपका इलेक्टेड डायरेक्टर नहीं है, तो इसका मतलब है कि जी वो वोट नहीं करेगा। वो मीटिंग अटेंड जरूर करेगा लेकिन उसकी वोटिंग हैसियत नहीं होगी unless CFO is a director. अगर सीएफओ डायरेक्टर बनेगा तो जाहिर सी बात है वो नॉन एग्जीक्यूटिव नहीं हो सकता, वो इंडिपेंडेंट नहीं हो सकता, वो पैसे ले रहा है, सही है, एम्प्लॉय है, फुल टाइम काम कर रहा है, वो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की कैटेगरी में आएगा। अच्छा जी, थोड़ा सा और आगे चलते हैं। अच्छा भाई, बोर्ड की मीटिंग होगी तो बोर्ड की मीटिंग में होगा क्या, सिर्फ खाना पीना चल रहा होगा? नहीं भाई, कुछ इन्फॉर्मेशन है, कुछ की इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको प्लेस करनी होंगी बोर्ड में। सिग्निफिकेंट इश्यूज हैं जो आपको प्लेस करने होंगे। ये सिग्निफिकेंट इश्यूज आपको कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस ने भी बताए हैं और वही सिग्निफिकेंट इश्यूज आपको पब्लिक सेक्टर रूल्स ने भी बताए, सही है। तो ठीक ठाक सिग्निफिकेंट, इसको हम ऑलरेडी अपनी रेगुलर क्लास में कवर कर चुके हैं प्यारे बच्चों। मैं एक और एंगल से आपके लिए कंपेरिजन करा रहा हूँ, उसको कंपनीज एक्ट से लिंक करवा रहा हूँ, ठीक है। तो ये एक आपके मैटर्स होंगे जो कि सारे के सारे प्लेस हो रहे होंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ प्यारे बच्चों, बोर्ड में एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन। बड़ा ट्रिकी पार्ट है, इसको समझेगा प्यारे बच्चों। रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन, पहली बात रिव्यू एंड अप्रूवल। तो रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन को पीरियोडिकली ऑडिट कमेटी रिव्यू करेगी और same, the same shall be place before the board for the review and approval. तो सबसे पहली चीज़ पीरियोडिकली किसके सामने प्लेस किया जाएगा? Audit committee. Audit committee recommend करेगी तो फिर इसको board of director review and approve करेंगे प्यारे बच्चों, सही है। ये पहली चीज़ आ गई रिलेटेड पार्टी से रिलेटेड। अगर majority of the director interested है तो भाई फिर मैटर चला जाएगा जनरल मीटिंग में। अच्छा, the details of all the related party transaction shall be placed before the audit committee, the same shall be placed before the board for the review and approval. Exactly requirement same है, लेकिन public sector rule is silent in case of interest of all directors in a particular transaction. But, but देखें, पब्लिक सेक्टर कहता है कि भाई अगर रिलेटेड पार्टी में मेजोरिटी डायरेक्टर इंटरेस्टेड है तो फिर एजीएम में जाएगा, ये कोड कहता है, सही है। पब्लिक सेक्टर इसके ऊपर चुप बैठा हुआ है, पब्लिक सेक्टर चुप बैठा हुआ है प्यारे बच्चों, चुप, आपने चुप नहीं बैठना है, आपने उसको फौरन से लिंक कर देना है सेक्शन 218 जो कि कंपनीज एक्ट का है, जहां पे वो कहता है where majority of the directors are interested in any of the above transaction the matter shall be placed before the general meeting for the approval as special resolution. तो ये आरपी का जो हमारा चैप्टर है जो माशाल्लाह कैफ में भी आप पढ़कर आए हुए होते हैं और उसके ऊपर जो रेगुलेशन है तो वहाँ पे ये चीज़ ऑलरेडी हमारी कवर्ड है, ठीक है।
तो हम एक्ट और रेगुलेशन की तरफ भी जा रहे हैं। Related party transaction not executed at arm's length price. Code चुपचाप बैठा हुआ है, कोड आपसे कुछ नहीं कहता, सही है। पब्लिक सेक्टर कहता है the related party transaction which are not executed at arm's length shall also be placed separately at each board minute along with the necessary justification for the consideration approval of the board on recommendation of the audit committee of the public sector company. Sir ये क्या बात हुई, अगर आरपी ट्रांजैक्शन आर्म्स लेंथ पे नहीं है तो बोर्ड को आपने जस्टिफिकेशन देने का, आपने आर्म्स लेंथ पे ट्रांजैक्शन क्यों नहीं करी है, ऑडिट कमेटी की तरफ से रिकमेंडेशन जाएगी, बोर्ड इसको रिव्यू करेगा, अप्रूव करेगा। सर कोड में नहीं लिखा हुआ ये, नहीं प्यारे बच्चों कोड में नहीं लिखा हुआ, ऐसा नहीं करना आपने, ऐसा नहीं करना। ये चीज़ हमारी बट ऑलरेडी कवर्ड अबव, कहाँ कवर्ड, जो हमारी रिलेटेड पार्टीज़ की रेगुलेशन है, जो हमारे रिलेटेड पार्टीज़ के सेक्शन है, कंपनीज एक्ट का सेक्शन और उस सेक्शन में जो रिलेटेड पार्टी का सेक्शन है, उस सेक्शन के ऊपर जो रिलेटेड पार्टी रेगुलेशंस को जो रेगुलेशन है उसके अंदर ये ऑलरेडी चीज़ें कवर्ड हैं, ऑलरेडी चीज़ें कवर्ड हैं। इसी तरीके से प्राइसिंग मेथड, अगर आप प्राइसिंग मेथड देखेंगे तो board shall approve the pricing method for the related party transaction. Code में इस चीज़ को कवर नहीं किया गया। क्यों कवर नहीं किया गया प्यारे बच्चों? इसलिए कवर नहीं किया बिकॉज ये चीज़ ऑलरेडी कवर्ड है, related party transaction and maintenance of related records regulation 2018 which is as follows. और यहाँ पे सारी की सारी चीज़ें इसने एग्जैक्टली यहाँ पे कवर की हुई हैं। कोड ने तभी यहाँ पे रिपीटेशन नहीं करी, तभी हमारा 15-20 पेज पे कोड खत्म हो जाता है। कोर्ट ने ज़्यादा फोकस उन चीज़ों के ऊपर करा है जिसका आंसर कंपनीज एक्ट में नहीं लिखा हुआ, ठीक है। लॉ आपसे कहता है सात डायरेक्टर होने चाहिए, सात में से इंडिपेंडेंट कितने होंगे, एग्जीक्यूटिव कितने होंगे, नॉन एग्जीक्यूटिव कितने होंगे, ये आपको कंपनीज एक्ट ने नहीं बताया, ये आपको कोड में जाके इसका आंसर मिलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से कोड ने आपको चीज़ें बताई हैं। इसी तरीके से रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन में पार्टी वाइज ब्रेकअप कोड में प्रोवाइड नहीं है, लेकिन रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन की जो हमारी रेगुलेशंस हैं इसके अंदर ये ऑलरेडी कवर्ड है। और अगर आप देखें तो सेम चीज़ पब्लिक सेक्टर रूल में भी एग्जैक्टली कॉपी पेस्ट करी हुई है। प्यारे बच्चों इतना ज़बरदस्त हैंड आउट है ये कि इसके अंदर ए टू जेड हमारी सारी लिंकिंग हो रही है और सारी चीज़ें हमें समराइज हो रही हैं। ये मसला नहीं होगा हमें इंशाल्लाह कि यार ये चीज़ अगर आई है तो मैं इसको ड्राफ्ट कैसे करूँ। अगर आप इसके पास्ट पेपर्स के आंसर्स भी देखेंगे तो जिस बच्चे का कंपैरिजन स्ट्रांग होगा वो बड़े आराम से पिक कर लेगा उसको, सही है। और कहाँ पे उसको कंपनीज एक्ट में रेफर करना है, कहाँ पे कंपनीज एक्ट रेफर नहीं करना, वो भी आराम से हो जाएगा। अच्छा बच्चों आ जाए अगले एरिया पे चलते हैं। Formal policy for the remuneration. Sir director से इतने काम करवा रहे हैं, इतने सिग्निफिकेंट इश्यूज इनके पास प्लेस हो रहे हैं, सात दिन पहले इनके पास एजेंडाज वगैरह आ रहे हैं, मिनट्स वगैरह रिव्यू कर रहे हैं, इतने काम कर रहे हैं, सर कोई रेम्यूनरेशन वगैरह है इसकी? जी सर बिल्कुल रेम्यूनरेशन है। Formal policy for the remuneration of directors, the board shall have in place a formal policy and the transparent procedure for fixing the remuneration package of individual directors for attending the meeting of the board. अच्छा, और पब्लिक सेक्टर भी ये कहता है कि एक फॉर्मल एंड ट्रांसपेरेंट प्रोसीजर है for fixing the remuneration package of individual directors. अच्छा, no director shall determine his own remuneration. साफ सी बात है कि यार मैं अपना रेम्यूनरेशन डिसाइड नहीं करूंगा। इसी तरीके से स्केल ऑफ रेम्यूनरेशन कोड में प्रोवाइड नहीं करा हुआ। पब्लिक सेक्टर रूल्स कहता है subject to the provision of the company's article of association the shareholder और बोर्ड शैल बी डिटरमाइंड।
Shall be determined. The scale of remuneration for non-executive director, however, it shall not be at the level that could be perceived to compromise their independence. तो एक स्केल बताई जाएगी कि जी ये आपका रेम्यूनरेशन होगा। अच्छा सर, डायरेक्टर से इतने काम करवा रहे हैं, पैसे भी दे रहे हैं, सर आपको नहीं लगता एक डायरेक्टर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम भी होना चाहिए? देखिए directors training program is not a technical program, इसको समझने की कोशिश करिए कि होता क्या है। आप एक कंपनी के डायरेक्टर बनते हैं तो उस कंपनी में क्या चल रहा है, गवर्नेंस से रिलेटेड क्या चीज़ें हैं, कंपनी में क्या रिस्क है, कंपनी का बिजनेस क्या है, कंपनी का एनवायरनमेंट क्या है, उन सबसे रिलेटेड आपको डायरेक्टर्स को एक ट्रेनिंग देनी होगी प्यारे बच्चों। All company shall make appropriate arrangement to carry out orientation, हाँ orientation for their directors to acquaint them with these regulation, applicable laws, their duties and others. सही है, तो जो भी एप्लीकेबल लॉज एंड रेगुलेशन है उससे रिलेटेड आपने उनको ओरिएंटेशन देनी है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को। अच्छा, सेम चीज़ अप्लाई होती है, सेम चीज़ अप्लाई होती है किस चीज़ के ऊपर? पब्लिक सेक्टर कंपनी के ऊपर। एग्जैक्टली सेम चीज़ अप्लाई होती है पब्लिक सेक्टर कंपनी के ऊपर। लेकिन अच्छा, डायरेक्टर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम हमारे लिए ये वाला रेलिवेंट है। 2022 तक all the directors on the board have acquired the prescribed certification under any directors training program offered by the institution, local और फॉरेन। तो जो भी इंस्टीट्यूशन वगैरह से अगर वो करवाते हैं किसी से, तो वहाँ पे अगर उसने सर्टिफिकेशन ले लिए, जून 30 2022 तक सारे डायरेक्टर ने करनी है। A newly appointed director on the board may acquire the director's training program certification within a period of 1 year from the date of appointment as a director on the board, provided that the director having a minimum of 14 years of education and 15 years of experience is not actually required to have a director's training program. अच्छा, ये चीज़ स्पेसिफिकली यहाँ पे कवर्ड नहीं की गई है कि जी जो बंदा आएगा तो उसको लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए, लेकिन अगर आप लॉ पढ़ें टू इनेबल, तो यहाँ पे कहते हैं ओरिएंटेशन कोर्स तो होनी चाहिए डायरेक्टर्स के लिए, तो वहाँ पे वो चीज़ ऑलरेडी आपके पास कवर्ड हो जाती है प्यारे बच्चों। अच्छा, ड्यूरेशन ऑफ प्रोग्राम कोड में प्रोवाइड नहीं करा हुआ और यहाँ पे लॉ ने आपसे कह दिया शैल बी अरेंज्ड एनुअली, तो इसका मतलब है जब नया डायरेक्टर आया भी होगा और उसको एक साल के अंदर करनी है और यहाँ पे पब्लिक सेक्टर कहता है एनुअली होनी है, तो वो दोनों चीज़ें कवर्ड हो जाएंगी प्यारे बच्चों। तो पब्लिक सेक्टर के लिए वो कहता है एनुअली होनी चाहिए, कोर्ट कहता है एनुअली की कोड में रिक्वायरमेंट नहीं है। तो एक कंपनी अगर लिस्टेड है और कल को फेडरल गवर्नमेंट उसके 50 या 51% ज़्यादा होल्डिंग कर लेती है, तो डायरेक्टर, डायरेक्टर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम में क्या चेंज आएगा? पहले उसके लिए हर साल मैंडेटरी नहीं है, अब यहाँ पे कंपनी के लिए हर साल मैंडेटरी कि वो अपने डायरेक्टर्स की एक ओरिएंटेशन कोर्स अरेंज करवाएं। Companies are also encourage, encourage का वर्ड लिखा हुआ है, इसका मतलब है कंप्लाई नहीं भी करोगे ना तो एक्सप्लेन करने की भी जरूरत नहीं है, सही है। At least one female executive, not director, director अगर फीमेल डायरेक्टर है तो उसको तो लाजमी करवानी है। Female executive every year under the directors training program, at least one head of department every year. तो यहाँ पे लॉ ने जो बात करी है वो लॉ ने बात करी है कि यार एक, एक प्रिवेंटिव कंट्रोल रखते हैं, एक सक्सेशन प्लानिंग रखते हैं, इस तरीके से रखते हैं कि जो नीचे हेड ऑफ डिपार्टमेंट होंगे, जो फीमेल एग्जीक्यूटिव्स होंगी, वही कल को आगे एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स बनेंगे। तो आज ही उनको डायरेक्टर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम्स की हम ट्रेनिंग्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं। पब्लिक सेक्टर रूल में ऐसी कोई प्रोवाइड नहीं करी। पब्लिक सेक्टर ने कहा भाई बोर्ड जो होगा वही कर ले, बहुत बड़ी बात है। अच्छा सर, आपने कहा था मीटिंग में सीएफओ भी बैठेगा, सही है, मीटिंग में कंपनी सेक्रेटरी भी बैठेगा, तो सर ये जो हमारे पास सीएफओ और कंपनी सेक्रेटरी हैं, इससे रिलेटेड भी कुछ कानून है कोड ऑफ कॉर्पोरेट गवर्नेंस में, वो है क्या? इनकी अप्रूवल, इनको अपॉइंट कौन करेगा प्यारे बच्चों? सबसे पहले तो ये चीज़ सुन लें, इनको अप्रूव, इनको अप्रूव कौन करेगा? इनको अप्रूवल, इनका रेम्यूनरेशन, इनका कॉन्ट्रैक्ट, इनका रिन्यूअल बोर्ड ही डिसाइड करेगा, सही है। अच्छा, सीएफओ का, कंपनी सेक्रेटरी का और हेड ऑफ इंटरनल ऑडिट का। और इनको रिमूव कौन करेगा? इनको रिमूव भी बोर्ड की अप्रूवल से किया जाएगा। हाँ, लेकिन हेड ऑफ इंटरनल ऑडिट को जब रिमूव किया जा रहा होगा तो वहाँ पे ऑडिट कमेटी की रिकमेंडेशन ली जा रही होगी, because head of internal audit हम नीचे जाके पढ़ते हैं कि वो ऑडिट कमेटी को ही रिपोर्ट कर रहा होता है। अगर आप यहाँ पे भी देखें सेम रिक्वायरमेंट है, सही, दोनों जगह पे हमारे पास रिक्वायरमेंट एग्जैक्टली सेम है। अच्छा, थोड़ा सा और आगे भाई, सीएफओ की क्वालिफिकेशन क्या होगी? सही है, सीएफओ जब इतना सिग्निफिकेंट मैटर है हमारा बोर्ड में तो इसकी क्वालिफिकेशन क्या होगी जब वो मीटिंग अटेंड कर रहा है? No person shall be appointed as a CFO of a company unless उसके पास तीन साल का मैनेजेरियल एक्सपीरियंस हो in the field of audit, accounting और managing this. And sir experience कम है लेकिन सर डिग्री बहुत भारी है, आई कैप का मेंबर है या I C M A, I C M A P का मेंबर है, सही, मेंबर बड़ा भारी है, एक्सपीरियंस कम है। अच्छा सर एक्सपीरियंस थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, ये मेंबरशिप वाली रिक्वायरमेंट थोड़ी सी कम हो सकती है, बिल्कुल कम हो सकती है। एक्सपीरियंस पाँच साल का है और लेट से इसने ये M B A M B A किया हुआ है, ठीक है, इसने एम बी ए किया हुआ है लेकिन इसके पास अगेन मेंबर नहीं है, लेकिन इसने एम बी ए वगैरह किया हुआ है, ठीक है। अच्छा सर मास्टर्स भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा, पोस्ट ग्रेजुएट तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, सर थोड़ा सा एक्सपीरियंस और ज़्यादा बढ़ा दें, ये रिक्वायरमेंट एजुकेशन वाली कम कर सकते हैं? जी बिल्कुल कम कर सकते हैं सर, सात साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए और आप जो है क्या कहते हैं, आपके पास जो क्वालिफिकेशन होगी वो बैचलर्स इन कॉमर्स, सही है, तो वो अगर आपने ग्रेजुएट भी किया हुआ है तो वो चलेगा। ये सुनिएगा, यहाँ पे पब्लिक सेक्टर कंपनी के लिए जो सीएफओ होगा वो मेंबर लाजमी होना चाहिए with a five years of relevant experience in the case of a public sector companies having total assets of five billion rupees और मोर। तो एक ऐसी पब्लिक सेक्टर कंपनी जिसका पाँच बिलियन या उससे ज़्यादा का उसके असासे हैं, तो ऐसी कंपनी का सीएफओ की रिक्वायरमेंट ये कि उसके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, रेलिवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए और वो मेंबर भी होना चाहिए। प्यारे बच्चों मेंबर भी होना, यहाँ पे तो मेंबर और तीन साल थे ना, यहाँ मेंबर भी होना चाहिए और उसके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए अगर तो पब्लिक सेक्टर कंपनी का जो एसेट बेस है वो पा-, पाँच बिलियन से ज़्यादा है। इसमें हमारे पास obviously national bank, S S G C, O G D C ये सारी आ जाती है। लेकिन अगर कोई ऐसी company in case of other public sector company जिसमें पाँच बिलियन से कम है प्यारे बच्चों, तो उसके पास मास्टर डिग्री भी होगी किसी यूनिवर्सिटी के recognise by the higher education company. यहाँ पे बैचलर वाला पब्लिक सेक्टर कंपनी है, बैचलर वाला नहीं बैठ सकता, सही है, लेकिन यहाँ पे फिर एक्सपीरियंस बढ़ा दिया और एक्सपीरियंस यहाँ पे दस साल का कर दिया। एक सबसे इंपॉर्टेंट, जिस तरह बोर्ड का फिट एंड प्रॉपर होना ज़रूरी था, इसी तरह पब्लिक सेक्टर में भी कहा है कि सीएफओ का भी फिट एंड प्रॉपर होना ज़रूरी है। जब भी आप पब्लिक सेक्टर कंपनीज को ऑडिट करेंगे, उनकी सीएफओ की जो अपॉइंटमेंट होती है और फेडरल गवर्नमेंट जब होती है तो वो फिट एंड प्रॉपर क्राइटेरिया के लिए फेडरल गवर्नमेंट के पास जाता है और फेडरल गवर्नमेंट उसको अप्रूव करती है। ये एक बहुत बड़ा चेंज है प्यारे बच्चों, सही है। अच्छा, Qualification of internal auditor, qualification of internal auditor, तो सेम क्राइटेरिया हमारे लिए, जिस तरह मैंने आपको ऊपर वाली चीज़ पढ़ाई है, सेम चीज़ हमारे लिए अप्लाई हो जाएगी किसके लिए, इंटरनल ऑडिट के लिए। अब हम पढ़ने जा रहे हैं इंटरनल ऑडिट के लिए और सेम चीज़ यहाँ पे अप्लाई हो जाएगी इंटरनल ऑडिट के लिए भी। अच्छा, company secretary, qualification of company secretary. Company secretary की no person shall be appointed as a company secretary unless he holds the qualification as specified under the relevant regulation by the commission. भाई वो रेलेवेंट रेगुलेशन क्या है, सुनिएगा। Provided the same person shall not simultaneously hold office of CFO and the company secretary of a listed company. बच्चों एक बंदा दो टोपियां नहीं पहन सकता, एक बंदा एक लिस्टेड कंपनी में ये नहीं कह सकता कि मैं सीएफओ भी हूँ और मैं कंपनी सेक्रेटरी भी हूँ, दोनों डिफरेंट पोजीशन है प्यारे बच्चों, सही है। अच्छा तो सर कंपनी सेक्रेटरी की क्वालिफिकेशन कहाँ डिफाइंड है? कंपनी सेक्रेटरी की क्वालिफिकेशन डिफाइंड है जनरल प्रोविजन एंड फॉर्म, सही है। कंपनीज के जो हमारे पास general provision and forms regulation 2018 है, वहाँ पे कंपनी सेक्रेटरी की एक बड़ी आसान सी क्वालिफिकेशन एक्सप्लेन की गई है। पब्लिक सेक्टर रूल्स ने, पब्लिक सेक्टर रूल्स ने आपको बता दी है कि कंपनी सेक्रेटरी की क्वालिफिकेशन क्या होगी। पब्लिक सेक्टर कंपनी क्वालिफिकेशन ने आपको यहाँ पे बता दी है, सुनिएगा। Where the company secretary is not separately appointed, the role of the company secretary may be combined with the CFO or any other member of senior management. It means public sector company में एक बंदा सीएफओ और कंपनी सेक्रेटरी हो सकता है, दोनों टोपियां पहन सकता है, लेकिन अगर वो लिस्टेड कंपनी भी है, अगर वो कंपनी लिस्टेड भी है और अगर वो कंपनी पब्लिक सेक्टर कंपनी भी है, ठीक है, तो प्यारे बच्चों मुझे बताएं क्या उसका सीएफओ और कंपनी सेक्रेटरी अलग होना चाहिए? कोर्ट कहता है अलग होना चाहिए, पब्लिक सेक्टर कहती है कि मर्ज भी कर सकते हो। प्यारे बच्चों मेरी बात सुनिएगा, अगर आपके ऊपर दोनों कानून अप्लाई हो रहे हैं आपने दोनों से कंप्लाई करना पड़ेगा और आपके लिए बेस्ट क्या रहेगा कि आपका सीएफओ और कंपनी सेक्रेटरी अलग अलग होना चाहिए, सही है। सीएफओ और पब्लिक सेक्टर में गुंजाइश है, लेकिन अगर आप इस गुंजाइश की तरफ जाओगे तो कोर्ट से नॉन कंप्लायंस कर जाओगे और आप ये नहीं कहोगे कि पब्लिक सेक्टर रूल प्रिवेल करेगा। भाई पब्लिक सेक्टर रूल प्रिवेल नहीं करेगा, इनकंसिस्टेंसी नहीं है भाई, ये कोई इनकंसिस्टेंसी नहीं है। क्या यहाँ तक बात समझ आती है? तो एक ऐसी कंपनी जो कि आपको एक सवाल लिखा हुआ है कि भाई कंपनी है, ठीक है, आ, वो पब्लिक सेक्टर है और वो अब लिस्ट हो गई, लेकिन जो उसका सीएफओ था वो कंपनी सेक्रेटरी पे था। बताएं उसके बोर्ड में या उसके मैनेजमेंट में क्या चेंज है कि भाई कंपनी सेक्रेटरी की एक सेपरेट प्लेस होनी चाहिए, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद हमारे पास है approval and endorsement of financial statement, chief executive and CFO ये साइन करेंगे और ये लेके जाएंगे एफएस किसके पास लेके जाएंगे, ये बोर्ड के पास लेके जाएंगे, ये एफएस लेके जाएंगे किसके पास, बोर्ड के पास। और सेम रिक्वायरमेंट हमारे पास यहाँ पे पब्लिक सेक्टर रूल्स में भी अप्लाई हो रही है। हम बार बार एक चीज़ ऊपर पढ़ रहे थे प्यारे बच्चों, बार बार एक चीज़ पढ़ रहे थे ऊपर, audit committee, audit committee, audit committee. Audit committee है क्या, ये सुनिएगा प्यारे बच्चों।
General requirement, it is mandatory. Code आपसे कहता है आपके ऊपर लाजमी है, लाजमी है कि आपकी एक ऑडिट कमेटी होनी चाहिए। ऑडिट कमेटी नहीं रखी, मैंडेटरी का वर्ड यूज कर रहा हूँ, पेनल्टी लगा दूंगा, सही है। That the audit committee shall be constituted by the board. अच्छा, पब्लिक सेक्टर कहता है the board shall establish an audit committee for the efficient effective internal and external financial reporting mechanism. Done हो गया भाई, दोनों कहते हैं ऑडिट कमेटी होनी चाहिए। The board shall establish an audit committee for at least three member of at least three members comprising of non-executive directors and at least one independent director. तो इसका मतलब ये ऑडिट कमेटी में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की तो गुंजाइश ही नहीं है ना। Executive director full time employee है, फुल टाइम एम्प्लॉई अपना ऑडिट करेगा नहीं, नहीं भाई। तो यहाँ पे आपके जो मेंबर्स होने चाहिए वो एटलीस्ट तीन होने चाहिए। तीन में से आपके पास कंप्राइज करने चाहिए वो नॉन एग्जीक्यूटिव एंड इंडिपेंडेंट से, और एटलीस्ट एक बंदा तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। क्यों? Because the chairman of the committee shall be an independent director. ठीक है, तो एक तो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए, अदरवाइज आप इस रिक्वायरमेंट से कंप्लाई नहीं कर सकेंगे। <clears throat> पब्लिक सेक्टर आपसे क्या कहता है? Majority of the members of the audit committee including its chairman shall be independent non-executive director subject to the provision of sub rule. यहाँ पे वो आप सुनिएगा मेरी बात को, क्या मसला क्या है? यहाँ मसला ये है कि मिनिमम या total number of members of the audit committee not provided under public sector companies, however it does provide under the code. Code आपसे कहता है एटलीस्ट तीन मेंबर होने चाहिए। पब्लिक सेक्टर आपको नहीं कहता कि मेंबर्स कितने होने चाहिए, वो आपको कहता है आप जितने भी मेंबर्स रख लो, मिनिमम कितने रख लो, मैक्सिमम कितने रख लो, मैं उसको, मुझे उसके ऊपर कुछ नहीं, बस जो आपके मैक्सिमम, मैक्सिमम मेंबर्स होंगे ऑडिट कमेटी के इंक्लूडिंग इट्स चेयरमैन, वो इंडिपेंडेंट नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होने चाहिए, वो इंडिपेंडेंट नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स होने चाहिए। अच्छा, तो इसका मतलब है audit committee public sector company के जो मेजोरिटी डायरेक्टर्स होंगे वो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स होंगे। ठीक है, अच्छा, chairman of the committee independent होगा। Further chairman of the audit committee shall be independent non executive director, same requirement हमारे पास। इसी तरीके से सुनिएगा मेरी बात को, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है बच्चों। तो पहला फर्क वाज़ेह हो गया, कोड आपको कहता है कि तीन मेंबर होने चाहिए, सही है। पब्लिक सेक्टर कंपनी कहती है भाई मुझे नहीं पता कितने मेंबर्स होने चाहिए, मेजॉरिटी जो है ना वो इंडिपेंडेंट नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होने चाहिए। अच्छा, competency and capability of the members, the board shall satisfy itself that at least one member of the audit committee shall be financially literate. है, और फाइनेंशियली लिटरेट को उसने बता दिया, मैं और आप माशाल्लाह थोड़े बहुत फाइनेंशियली लिटरेट हैं तो हमें हमारे बारे में थोड़ा बहुत बता दिया, सही है। ऑडिट कमेटी में एक मेंबर लाजमी ऐसा होना चाहिए जो कि फाइनेंशियली लिटरेट होना चाहिए। पब्लिक सेक्टर कंपनी कहती है the board shall establish an audit committee whose members shall be financially literate. एक नहीं, जितने का बोर्ड बनाया है ना ऑडिट कमेटी का, सारे के सारे तुम्हारे है ना फाइनेंशियली लिटरेट होने चाहिए। एक बहुत बड़ा फर्क आ गया। तो इसका मतलब एक कंपनी है जो कि लिस्टेड है और कल को फेडरल गवर्नमेंट उसको एक्वायर कर लेती है, फेडरल गवर्नमेंट के पास के पास फिफ्टी, फिफ्टी फाइव परसेंट शेयर्स आ जाते हैं। प्यारे बच्चों, ऑडिट कम-, ऑडिट कमेटी की कॉम्पोजिशन में क्या चेंज आएगा? ऑडिट कमेटी की कॉम्पोजिशन में सबसे बड़ा चेंज ये आ जाएगा कि उसके एटलीस्ट तीन मेंबर तो होने चाहिए, जिसमें से मेजोरिटी जो है आपके इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होने, इसमें से एटलीस्ट एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए।
यहाँ पे पब्लिक सेक्टर से जब वो कोड की तरफ आ रहा होगा वो ऑटोमेटिकली कंप्लाई हो जाएगा, ऑटोमेटिकली कंप्लाई हो जाएगा बिकॉज ऑडिट कमेटी ने इसकी कॉम्पोजिशन में थोड़ा सा हल्का हाथ रखा हुआ है कोड ने। लेकिन ऑडिट कमेटी के जो मेंबरान है वो सारे के सारे फाइनेंशियली लिटरेट होने चाहिए। कोड आपसे कहता है एक होना चाहिए, एटलीस्ट एक होना चाहिए, पब्लिक सेक्टर में सारे होने चाहिए। बहुत बड़ा चेंज है बच्चों। अच्छा, उसके बाद secretary to the audit committee जो कि कंपनी सेक्रेटरी भी हो सकता है और हेड ऑफ इंटरनल ऑडिट भी हो सकता है। यहाँ पे वो कहता है, अच्छा तो यहाँ पे वो कहता है कि ऑडिट कोड में कहा जा कहा गया है कि ऑडिट कमेटी का सेक्रेटरी होगा कौन। उसने कहा भाई या तो ये होगा या फिर ये होगा, हाँ कंपनी सेक्रेटरी होगा या हेड ऑफ इंटरनल ऑडिट होगा। पब्लिक सेक्टर रूल्स में वो कहता है the company committee shall appoint a secretary of the committee. तो यहाँ पे आपको बताता ही नहीं कि कौन होगा, आप कोई भी रख लें, आप कोई बंदा भी कंपनी सेक्रेटरी रख ले, पब्लिक सेक्टर रूल्स ने आपको बताया नहीं है। अच्छा, तो इसका मतलब एक कंपनी जो कि कोड भी अप्लाई होता है, उसको पब्लिक सेक्टर भी अप्लाई होता है, और वो फाइनेंस मैनेजर को कंपनी सेक्रेटरी बना दे अगर ऑडिट कमेटी का, या secretary to the audit committee बना दे, आपके लिए एक्सेप्टेबल होगा? आपके लिए एक्सेप्टेबल नहीं होगा। क्यों? बिकॉज उसके ऊपर कोड भी अप्लाई होता है और कोड कहता है कि या तो कंपनी सेक्रेटरी हो या हेड ऑफ इंटरनल ऑडिट हो। क्या यहाँ तक बात समझ आती है? अच्छा, एक कंपनी उसके ऊपर कुछ अप्लाई नहीं होता, सही है, मतलब पब्लिक सेक्टर रूल्स अप्लाई होते हैं, code of corporate governance apply नहीं होता। तो प्यारे बच्चों, फिर तो जब उसने कहा कि जी अब कमेटी ने अपॉइंट करना है तो बस आपने ये देख लेना है कि हाँ secretary to the committee appoint हो, he could be और she could be any person. Disclosure requirement not provided under the code. The names of the members of the audit committee shall be disclosed in each annual report of the public sector company. बड़ा खतरनाक वर्ड आ रहा है, बड़ा खतरनाक वर्ड आ रहा है। और अगर आपने पास्ट पेपर्स देखे हो प्यारे बच्चों, जिसके मैंने बड़े अच्छे सजेस्टेड आंसर लिखे हुए हैं, वो कहता था कि एक कंपनी है, कोड अप्लाई होता था, पब्लिक सेक्टर रूल्स इसके ऊपर अप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। बताएं एनुअल रिपोर्ट में क्या चेंज आएगी बच्चों? ये एनुअल रिपोर्ट में सबसे बड़ा चेंज आ जाएगा, ऑडिट कमेटी के मेंबरान्स के नाम तक आपने बताने होंगे, सही है। अच्छा, it is mandatory that the board of a company shall recommend the appointment of the external auditors for year and its remuneration as suggested by the audit committee. Same requirement है आगे भी। ऑडिट कमेटी की रिस्पॉन्सिबिलिटीज नहीं बताई, ऑडिट कमेटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बोर्ड ने, ऑडिट कमेटी की रिस्पॉन्सिबिलिटीज कोड ने नहीं बताई, पब्लिक सेक्टर रूल्स ने आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में रिस्पॉन्सिबिलिटीज बता दी है, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी बता दी है। इसी तरीके से आपका relationship with the external auditor क्या होगा, कोड ने आपको नहीं बताया, पब्लिक सेक्टर ने बहुत ज़्यादा matters with respect to the external auditors आपको बता देंगे, उसका स्कोप ऑफ वर्क क्या होगा, इंडिपेंडेंस क्या होंगे, चीज़ें सारी क्या होंगी, वो बहुत डिटेल में आपको बता दी। अच्छा, ऑडिट कमेटी के बाद ऑडिट कमेटी की भी मीटिंग होगी, भाई जिस तरह ऊपर बोर्ड की मीटिंग होती थी यहाँ पे भी मीटिंग होगी। अच्छा, तो भाई यहाँ पे लिख दिया गया है एटलीस्ट कब मिलना है, once every quarter of the financial year. आपने हर क्वार्टर में ऑडिट कमेटी ने एक बार लाजमी मिलना है, और prior to the approval of the interim result of the company by its board and after completion of the external audit.
ऑडिट कमेटी पब्लिक सेक्टर के केस में कब कब होनी चाहिए नहीं बताया हुआ, स्पेसिफिकली प्यारे बच्चों मेंशन नहीं है, ठीक है। अच्छा, इसी तरीके से A meeting of the audit committee shall also be held if requested by the external auditors, head of internal audit or by the chairman of the committee. तो अगर ऑडिट कमेटी मैं भी कॉल करना चाहूँ, मतलब एक एक्सटर्नल ऑडिट भी कॉल करना चाहे तो वो ऑडिट कमेटी कॉल हो सकती है। लॉ ने यहाँ पे, पब्लिक सेक्टर ने यहाँ पे स्पेसिफिकली प्रोवाइड नहीं करा, लेकिन ऊपर ऑडिट कमेटी और ऑडिटर से रिलेटेड बहुत सारी बातें यहाँ पे बता दी। अच्छा, इसी तरीके से the head of internal audit and the external auditors represented by the engagement partner और in his absence any other partner designated by the audit firm shall attend the meetings of the audit committee at which issues if any relating to the accounts and audits are discussed. सही है। अच्छा, सेम रिक्वायरमेंट हो गई। एटलीस्ट वंस अ ईयर, तो अगर मैंने मीटिंग कॉल नहीं भी करी तो audit committee shall meet the external audit without the CFO and the head of internal audit being present. At least once a year, the audit committee shall meet the head of internal audit and the other members of the internal audit function without the CFO and the external auditor being present. तो यहाँ पे कुछ रिक्वायरमेंट्स हमारे पास ऑडिट कमेटी से रिलेटेड है। ऑडिट कमेटी का टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या होगा, इसका काम क्या होगा प्यारे बच्चों? तो ऑडिट कमेटी का terms of, it is mandatory the board of every company shall determine the terms of reference of the audit committee. जो बोर्ड बना था वो ऑडिट कमेटी का टीओआर बताएगा, पब्लिक सेक्टर में भी ये कहता है। और फिर यहाँ पे उसने बता दिया कि आपके पास कुछ रिक्वायरमेंट्स होंगी, सही है। सारे ये मैटर्स होंगे जो कि ऑडिट कमेटी में पेश किए जाएंगे। ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं तो इसलिए मैं इनको वापस से रीड नहीं कर रहा। और ये दोनों रिक्वायरमेंट यहाँ पे मोर और लेस सेम है प्यारे बच्चों। डन हो गया। तो ऑडिट कमेटी का टीओआर हो गया। भाई ऑडिट कमेटी की मिनट्स ऑफ द मीटिंग का क्या सीन होगा, वही वाली चीज़ ऊपर पड़ी थी नीचे वापस से आ रही है। मिनट्स का क्या सीन होगा प्यारे बच्चों? It is mandatory that the secretary of the audit committee shall circulate the minutes of the meeting of the audit committee to all the members, directors, head of internal audit and we are required to the CFO prior to the next meeting of the board. Audit committee के बाद जो बोर्ड की मीटिंग होने जा रही है तो बोर्ड की मीटिंग से पहले सारे मेंबरान्स को, सारे डायरेक्टर्स को ऑडिट कमेटी के मिनट्स दे दिए जाए ताकि बोर्ड को पता हो कि ऑडिट कमेटी में ये डिस्कशन हुई है। Provided they were there is not practicable, क्यों? बिकॉज आपने अक्सर प्रैक्टिकली भी देखा होगा ऑडिट कमेटी के अगले दिन ही हमारे बोर्ड होती है। The chairman of the audit committee shall communicate a synopsis of the proceedings of the board and the minutes shall be circulated along with the minutes of the meeting of the board. तो अगर ऐसी चीज़ है तो एटलीस्ट वो सिनॉप्सिस वगैरह बता दे कि भाई ये कुछ मैटर्स हैं जो हमारे डिस्कस हुए थे। चले जी, अगली चीज़ हमारे पास आ गई human resource and HR committee. प्यारे बच्चों अगेन लॉ आपसे, कोड आपसे कहता है शेल, शेल का वर्ड है तो मतलब कंप्लाई कर लो, बहुत अच्छी बात है। कंप्लाई नहीं करते तो फिर नॉन कंप्लायंस को एक्सप्लेन कर दो, पेनल्टी नहीं लगाऊंगा, ठीक है। तो एचआर का अब सारी चीज़ें हमारे पास एग्जैक्टली सेम चीज़ें, मेजोरिटी ये होने चाहिए, एटलीस्ट वन मेंबर हमारे पास इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए, एटलीस्ट थ्री मेंबर्स होने चाहिए। और यहाँ पे वो आपसे कहता है अच्छा, यहाँ सुन लेगा, ये एक अच्छा कॉन्सेप्ट है। एचआर एंड रेम्यूनरेशन कमेटी, इसकी जो कॉम्पोजिशन है एग्जैक्टली सेम है जो कि हमने ऊपर पढ़ी थी, जो हमने ऊपर पढ़ी थी, सही है। पब्लिक सेक्टर में कहता है the board shall set up HR committee to deal with the employee related matter including recruitment, training, testing, performance, succession planning. HR committee shall be chaired by the non-executive director. However, the independent director in the committee shall not be less than their proportionate strength. What is the proportionate strength of the independent director in the board of the directors of the company? सही है, इसकी क्या प्रोपोर्शन याद आ रहा है that the board shall have at least one third of its total member as independent director. इसका मतलब ये है एचआर कमेटी के अगर छः मेंबर आने ना, डिवाइड कर दें या मल्टीप्लाई कर दें वन थर्ड से, तो दो डायरेक्टर इंडिपेंडेंट लाजमी होने चाहिए। बोर्ड में इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की जितनी स्ट्रेंथ है वही आपकी नीचे एचआर कमेटी में भी स्ट्रेंथ होनी चाहिए प्यारे बच्चों। ये एक अच्छा कॉन्सेप्ट है, सही है। अच्छा, for the total number of the member of the committee not provided, इसमें टोटल नंबर आपको नहीं बताए, कोड ने पहले जो हमने पढ़ा उसमें उसने कोड ने बताया कि जी आपके पास एटलीस्ट कितने मेंबर्स होने चाहिए, तीन मेंबर्स होने चाहिए। तो सेम कॉन्सेप्ट है प्यारे बच्चों। तो नीचे जितने भी कॉन्सेप्ट आ रहे हैं, चेयरमैन के, मीटिंग का duration, secretary of the committee, mode of attending the meeting, areas where the participant of the meeting is restricted, जहाँ पे उसकी अपनी परफॉर्मेंस होगी तो जाहिर सी बात है वो लास्ट नहीं करेगा, टर्म्स ऑफ रेफरेंस और मिनट्स ऑफ द मीटिंग, सही है। तो ये सारी की सारी चीज़ें हमारे पास ह्यूमन रिसोर्स कमेटी से रिलेटेड भी कवर्ड हो रही हैं। अगली कमेटी हमारे पास आती है नॉमिनेशन कमेटी। अगली कमेटी हमारे पास आती है, यहाँ वर्ड लिखा हुआ है मैं, तो आप लॉ को समझ रहे हैं, ऑडिट कमेटी के लिए शेल, एचआर ऑडिट कमेटी के लिए मैंडेटरी, एचआर के लिए शेल और नॉमिनेशन कमेटी के लिए मे का वर्ड यूज़ करा हुआ है उसने, मे का वर्ड यूज़ करा हुआ है। भाई नॉमिनेशन कमेटी क्या होगी कि भाई अगर आपने ये कमेटीज बनानी तो किसको नॉमिनेट करना चाहिए, किसको नॉमिनेट नहीं करना चाहिए, किसमें कंप्लायंस हो रही है, किसमें कंप्लायंस नहीं हो रही, क्या क्या लॉ में चेंजेस आ रही हैं, क्या क्या हमें बोर्ड कंपोजिशन चेंज करनी होगी, ये सारे मैटर के लिए आपने ये कर लें। शैल, पब्लिक सेक्टर कंपनी में शैल का वर्ड यूज़ हो रहा है, ऊपर एचआर के लिए भी शैल का वर्ड यूज़ हो रहा था इसके लिए। तो इसका मतलब है अगर पेपर में सवाल आ जाए कि कंपनी है जिसके ऊपर कोड भी अप्लाई हो रहा है, पब्लिक सेक्टर भी अप्लाई हो रहा है, उसके लिए नॉमिनेशन कमेटी का होना लाजमी है। एक ऐसी कंपनी जिसके ऊपर कोड अप्लाई हो रहा था, पब्लिक सेक्टर रूल्स अप्लाई नहीं हो रहा था, और वो जाके अब उसके ऊपर पब्लिक सेक्टर रूल्स अप्लाई हो रहा है प्यारे बच्चों, तो पहले उसके पास नॉमिनेशन कमेटी नहीं होगी तो नॉन कंप्लाइंस भी नहीं हो रही होगी, अब उसको नॉमिनेशन कमेटी लाजमी बनानी पड़ेगी प्यारे बच्चों को। यहाँ तक बात समझ आती है। अगली चीज़ हमारे पास एग्जैक्टली सेम रिक्वायरमेंट है, फिर हमारे पास एक टर्म्स ऑफ रेफरेंस आ जाएगा जो कि बोर्ड बताएगा बच्चों। अच्छा, एक और कमेटी जो कि सबसे इंपॉर्टेंट रिस्क मैनेजमेंट कमेटी, सही है, जो हमारे एनवायरमेंटल चेंजेस आ रही होती है, जो हम ऑडिट में भी पढ़ते हैं कि यार मैनेजमेंट जो बोर्ड होता है वो रिस्क असेसमेंट करता है कि भाई यहाँ यहाँ पे बिजनेस रिस्क हो सकते हैं, उसको मैनेज कैसे किया जाए। तो risk management committee again मे का वर्ड लिखा हुआ है, लॉ में पब्लिक सेक्टर में शेल का वर्ड लिखा हुआ है, तो इसका मतलब है रिस्क मैनेजमेंट कमेटी भी एक ऐसी कमेटी है जो कि कोड में आपसे कहा गया कि जी आपके लिए ऑप्शनल है, पब्लिक सेक्टर के लिए मैंडेटरी है कि उसके लिए होना चाहिए।
Of such number and class of director as it may deem appropriate in the circumstances to carry out. तो यहाँ पे वो कहता है रिस्क मैनेजमेंट कमेटी तो आपने जैसी भी बनानी है आप बना लें, कोई मसले वाली बात नहीं, इसके अंदर जो कंपोजिशन आपने रखनी है रख लें, कोई मसला नहीं है। लेकिन यहाँ पे committee shall be chaired by the non-executive director. However, the independent director in the committee shall not be less than their proportional strength, जो हमने ऑलरेडी ऊपर एचआर कमेटी में ये कॉन्सेप्ट पढ़ लिया प्यारे बच्चों। तो ये हमारे पास कमेटी थी। एक और कमेटी हमारे पास आ गई procurement committee. Procurement committee code में प्रोवाइड नहीं किया गया मेरे प्यारे बच्चों। प्रोक्योरमेंट कमेटी पब्लिक सेक्टर में अप्लाई होता है। जिस तरह अगर आपने देखा होगा कि पब्लिक सेक्टर कंपनी में PPRA rules and regulation apply होते हैं, इसी तरीके से उस रेगुलेशन की कंप्लायंस के लिए कमेटी होना ज़रूरी है, जिसका नाम होता है प्रोक्योरमेंट कमेटी। और ये प्रोक्योरमेंट कमेटी से रिलेटेड भी हमारे पास एग्जैक्टली सेम कॉन्सेप्ट है जो कि अभी थोड़ी देर पहले हमने ऊपर यहाँ पे पढ़े हुए प्यारे बच्चों, सही है। अच्छा, ऑडिट कमेटी बेसिकली अपने काम करवाएगी किससे? इंटरनल ऑडिट फंक्शन से प्यारे बच्चों, इंटरनल ऑडिट फंक्शन से, सही है। नेक्स्ट क्लास में हम कोशिश ये करते हैं कि इंटरनल ऑडिट फंक्शन से रिलेटेड उसके बाद के कुछ सेक्शंस हैं उनको थोड़ा सा देख लेते हैं। तो प्यारे बच्चों अपना बेहद ख्याल रखिएगा और जो मेहनत हम कर रहे हैं उसको लाजमी तमीज़ से समझने की कोशिश करिएगा। और जब आप कोड को या पब्लिक सेक्टर को रिवाइज़ कर रहे हो तो आपने भी इसी तरीके से रिवाइज़ करना है। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। Thank you so much.